उदेपूर से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है जहां शिक्षक हत्या मामले में प्रशासन और परिजनों व समाजजन के बीच बनी सहमती आपको बता दे लगातार तीन दिन से मोर्चरी के बाद समाज के लोग और विभिन संगठन के लोग मुआवजे की मांग और कारवाई को लेकर विरोध प्रदर्शन कर रहे थे इसी बीच खबर सामने आ रही है जहां प्रशासन और परिजनों की सहमती बन गई है प्रशासन ने 31 लाख का मुआवजा और एक सविधा पर नौकरी और गाव में अस्थाई चौकी की मांग को माना है वहीं आपको बता दे कल उदेपुर बंद नहीं रहेगा सहमती के बाद पोस्ट मार्टम की प्रक्रिया हुई शुरू